हमने पिछले वीडियो में जाना कि अम्ल और क्षारक की अलग अलग प्रबलता होती है। हम pH स्केल का उपयोग करके इसकी प्रबलता को माप सकते हैं। आइए अब देखते हैं कि pH स्केल होता क्या है। pH स्केल को कुछ इस रूप में दर्शाया जाता है। यह एक सार्वत्रिक सूचक का उपयोग करके आयनों की सांद्रता को दर्शाता है। सार्वत्रिक सूचक जो अनेक सूचकों का मिश्रण होता है और सांद्रता के अनुसार रंग बदलता है। pH स्केल 0 से 14 तक होता है और यह हाइड्रोनियम आयनों की सांद्रता को दर्शाता है। हम pH को एक संख्या के रूप में सोच सकते हैं जो अम्लीय या क्षारकीय प्रकृति को दर्शाता है। ज़ीरो के मान का अर्थ बहुत अम्लीय होता है और 14 का अर्थ बहुत क्षारकीय होता है। सात के मान का अर्थ है उदासीन, ना तो अम्लीय ना ही क्षारकीय। सरल शब्दों में समझने के लिए एक उदासीन विलयन का pH 7 होता है। 7 से कम मान एक अम्लीय विलयन को दर्शाता है और 7 से अधिक मान एक क्षारकीय विलयन को दर्शाता है। आइए अब हम एक क्रियाकलाप करेंगे।
अब हम विभिन्न विलयन का पीएच वैल्यू ज्ञात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने लार खाने से पहले का पीएच वैल्यू प्राप्त करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये 7.4 है, इसका मतलब ये क्षारकीय है। खाने के बाद इसका पीएच वैल्यू 5.8 है, इसका मतलब ये अम्लीय है प्रकृति में। नींबू का रस 2.5 है, इसका मतलब ये अम्लीय है प्रकृति में। कोल्ड ड्रिंक 6 है, इसका मतलब ये अम्लीय है प्रकृति में। गाजर का जूस 5.6 है इसका पीएच वैल्यू, तो हम कह सकते हैं ये अम्लीय है प्रकृति में। कॉफ़ी 5, तो हम कह सकते हैं यह भी अम्लीय है प्रकृति में। टमाटर का जूस 4.1, तो हम कहेंगे यह भी अम्लीय है प्रकृति में। नलके का पानी 7, तो हम कहेंगे यह उदासीन है प्रकृति में। NaOH 14 है इसका पीएच वैल्यू, तो हम कहेंगे यह क्षारकीय है प्रकृति में।
आइए अब विभिन्न पदार्थों का pH देखें। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं, आपके रोज़मर्रा में पाई जाने वाली चीज़ों का pH क्या है।
चलिए अब कुछ प्राकृतिक अम्लों को देखते हैं। सिरका, जो एक एसिटिक अम्ल है, संतरा, जिसमें सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, इमली, जिसमें टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, टमाटर, जिसमें ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है, खट्टा दूध, जिसमें लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, नींबू, जिसमें सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, चींटी का डंक, जिसमें मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है, नेटल का रंग, जिसमें मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है। आइए अब तक जो हमने पढ़ा उसे जल्दी से संक्षेप में समझते हैं। एक अम्ल या क्षारक की प्रबलता H+ और OH- आयनों की सांद्रता पर निर्भर करती है। अम्ल या क्षारक की प्रबलता को pH स्केल का उपयोग करके मापा जाता है। pH scale H+ ion की सांद्रता को मापता है। pH स्केल 0 से 14 तक होता है। सात से कम अम्लीय विलयन होता है, जिसमें ज़ीरो अत्यधिक अम्लीय होता है, सात उदासीन विलयन होता है, सात से अधिक क्षारकीय विलयन होता है, जिसमें चौदह के अत्यधिक क्षारकीय होता है।